आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel story telling with Bani and Poojan पर, और आज हम आपके लिए Sardar Udham Singh नाम की एक फिल्म की कहानी लेकर आए हैं। ये फिल्म मेरे लिए एक बहुत ही ख़ास प्रोजेक्ट है क्योंकि ये फिल्म एक सच्ची घटना पर आधारित है। इस फिल्म की अगर हम रेटिंग की बात करें तो इसे I am D B पे 9.2 रेटिंग मिले हैं आउट ऑफ 10। इसे 93% लोगों ने लाइक किया है और ये फिल्म 16 अक्टूबर 2021 को रिलीज़ हुई है। इस कहानी की शुरुआत 13 अप्रैल 1919 से हुई थी। पंजाब के Amritsar नाम के एक शहर में 20,000 लोगों की एक शांतिपूर्ण बैठक थी। इस बैठक को Jallianwala Bagh नाम की एक जगह पर रखा गया था। लोगों को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला था, क्योंकि जनरल रेजिनल्ड डायर वहां पर अपनी बटालियन के साथ आ गए और उन्होंने उन 20,000 लोगों पर अंधाधुंध फायर किया। इस इंसिडेंट को हम सब के सब लोग Jallianwala Bagh हत्याकांड के नाम से जानते हैं। यहाँ बहुत से लोगों की मौतें हुई थी और बहुत से लोग जख्मी हुए थे, लेकिन हमारे इतिहास में दो लोग ऐसे भी हुए जिनकी ज़िंदगियाँ इस इंसिडेंट के बाद पूरी तरह से बदल गई थी। मैं बात कर रही हूँ भगत सिंह की और Sher Singh की। Sher Singh जिन्हें बाद में हम Sardar Udham Singh के नाम से जानेंगे। इसके बाद हमें 1931 का वक्त दिखाया जाता है जहां Sher Singh को जेल से आज़ाद किया जाता है। वहां से निकलकर Sher Singh सबसे पहले एक गेस्ट हाउस में जाते हैं जहां नंद सिंह नाम के एक इंसान उनसे मिलने आते हैं। Sher Singh सबसे पहले नंद सिंह से पिस्टल की डिमांड करता है। पिस्टल मांगने के बाद Sher Singh से ये कहा जाता है कि पिस्टल उसे अफगानिस्तान में मिल जाएगी। साथ ही जाने से पहले नंद सिंह उसे बताते हैं कि बाहर सीआईडी का एक आदमी उसका पीछा कर रहा है। Sher Singh बड़ी ही चालाकी के साथ आधी रात को ही वहां से भाग जाता है। जब वो सीआईडी ऑफिसर उनके कमरे में आता है तो वो देखता है कि Sher Singh ने अपने बाल काट दिए हैं। किसी भी सिख के लिए अपने बाल कटवाना बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन उन्होंने अपने देश की आज़ादी को अपने धर्म से कहीं ऊपर रखा। Sher Singh यहाँ से सीधा अपने घर जाते हैं, जहाँ अपनी भाभी के हाथों का बनाया हुआ खाना आखिरी बार खाकर वो वहाँ से निकल जाते हैं। सीआईडी का वो ऑफिसर रावलपिंडी में बने हुए पुलिस स्टेशन में ये खबर पहुंचवा देता है कि Sher Singh वहां से गायब हो चुका है। इसके बाद Sher Singh को वांटेड घोषित कर दिया जाता है और पूरे देश में इसके पर्चे बंटवा दिए जाते हैं। ये मैसेज स्कॉटलैंड यार्ड London तक पहुंच जाता है ताकि Sher Singh किसी भी हालत में इंग्लैंड तक ना पहुंच सके। इसके बाद हमें सीधा 1933 का वक्त दिखाया जाता है जहां उधम सिंह रशियन बॉर्डर पर हैं। वहां जब वो लोग खाने के लिए रुकते हैं तो उधम सिंह एक फ़ोटो निकालते हैं। ये फ़ोटो और किसी की नहीं बल्कि उनके सबसे प्यारे दोस्त भगत सिंह की है। इसके बाद हमें 1933 के बाद सीधा 1934 का वक्त दिखाया जाता है जहां उधम सिंह इंग्लैंड पहुंच जाते हैं। उन्होंने अपना नाम बदल लिया है, लेकिन यहाँ कुछ भारतीय ऐसे भी हैं जो उनकी मदद करते हैं। इतने साल बीत जाने के बाद भी 1919 में हुई वो घटना उधम सिंह को सोने नहीं देती। अगली सुबह उठकर उधम सिंह एक कब्र पर जाते हैं और ये कब्र और किसी की नहीं बल्कि जनरल डायर की है, वही इंसान जिसने Jallianwala Bagh में लोगों पर फायर करवाए थे।
ये माना जाता है कि Jallianwala Bagh में जो कुछ भी हुआ वो सब करवाने के बाद जनरल डायर की ज़िंदगी कुछ खुश नहीं रही। उनकी ज़िंदगी के आखिर के कुछ दिन काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन और स्ट्रेस में गुजरे। उधम सिंह अब वहाँ पर ओ डायर माइकल को ढूंढ रहा है। ये वो इंसान था जो उन दिनों गवर्नर हुआ करता था और इसी इंसान ने जनरल रेजिनाल्ड डायर को उस रोज़ फायर करने के ऑर्डर्स दिए थे। उधम के London आने के छः साल के बाद 13 मार्च 1940 को वो डायर को जान से मार देते हैं। इस फिल्म की कहानी के अनुसार उधम के पास ऐसे बहुत से मौके थे जब वो डायर को जान से मार सकते थे, क्योंकि वो उन्हीं के घर में काम किया करते थे। लेकिन उनका मकसद डायर को जान से मारना नहीं था। उनका मकसद सिर्फ ये था कि वो ऐसी एक क्रांति को शुरू कर सकें जो हमारे देश को आज़ाद करा सके। और ऐसा तभी मुमकिन था अगर डायर की मौत ऐसी हो जो उस London सरकार के चेहरे पर एक थप्पड़ जैसी हो। इसके बाद उधम सिंह को अरेस्ट कर लिया जाता है और उन पर तरह-तरह के टॉर्चर यूज़ किए जाते हैं। आगे की फिल्म में हमें ये दिखाया जाता है कि उधम सिंह पर अरेस्ट होने के बाद किस तरह से इन्वेस्टिगेट किया गया था। अगर मैं इस फिल्म को लेकर अपना रिव्यू शेयर करूं तो ये फिल्म एक बहुत ही कमाल का प्रोजेक्ट है। बीइंग एन इंडियन शायद हम सबको ये फिल्म देखनी चाहिए, ये समझने के लिए कि आज़ादी कितनी मुश्किल से मिली है। एज़ यूजुअल Vicky Kaushal ने इस फिल्म में बहुत ही अच्छा काम किया है, क्योंकि वो आपको हर इमोशन को जस्टिफाई करते हुए नजर आएंगे। Amol Parashar ने इस फिल्म में भगत सिंह की भूमिका निभाई है। उनके पास करने को ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन जितने भी सीन्स में वो नज़र आएंगे आपको उनसे प्यार हो जाएगा। Amol Parashar को आपने इससे पहले कॉमिक रोल्स में देखा होगा, जैसे कि उन्होंने ट्रिपलिंग में किया था, लेकिन इस मूवी में वो जो करते हुए नज़र आएंगे वो उनके लिए भी किसी एक्सपेरिमेंट से कम नहीं है। I don't know कि वो भगत सिंह के लेवल को किस हद तक मैच कर पाए हैं, लेकिन जब भी वो उनकी तरह बात करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा करिज्मेटिक और कन्विंसिंग साउंड करते हैं। सो I must say कि उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। फिल्म के आखिर के 45 मिनट कुछ ऐसे हैं कि जो आपको अंदर से हिला कर रख देंगे, और मैं आपसे वादा करती हूँ कि आपको इस बात पर बहुत ज़्यादा गर्व होगा कि आप एक आज़ाद हिंदुस्तान में रहते हैं। इस फिल्म के कुछ एक मोमेंट्स मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। ऐसे मोमेंट्स जिनमें उधम सिंह के पास पूरा चांस था कि वो डायर को जान से मार सकते थे, लेकिन हर बार वो अपने गुस्से को काबू करके उसे मारते नहीं हैं ताकि वो एक बड़े उद्देश्य को पूरा कर सकें। साथ ही कुछ एक मोमेंट्स ऐसे भी हैं जिनमें भगत सिंह और उधम सिंह को साथ में दिखाया गया है, और वो मोमेंट्स इस मूवी के सबसे ज़्यादा प्रेशियस मोमेंट्स में से एक हैं। जैसे कि मैंने कहा कि फिल्म के आखिरी के 45 मिनट आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाले हैं। ये वो मोमेंट हैं जब Jallianwala Bagh हत्याकांड में क्या हुआ था ये दिखाया गया है। इन सीन्स को इतने अच्छे से शूट और प्लान किया गया है कि आपको ये लगेगा ही नहीं कि ये नकली हैं। तो ट्रस्ट मी, आपको टिश्यू का बॉक्स लेके बैठना पड़ेगा because बिना रोए ये फिल्म खत्म हो ही नहीं सकती। इस फिल्म के बारे में वैसे तो कुछ खास नेगेटिव नहीं है, लेकिन कुछ एक पॉइंट्स हैं जो मैंने नोटिस किए, जैसे कि फिल्म की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी थी। ये फिल्म तकरीबन 2 घंटे 40 मिनट के आसपास की है, जिसकी लेंथ को छोटा किया जा सकता था क्योंकि फिल्म के फर्स्ट हाफ को काफ़ी ज़्यादा लेंथ ही बनाया गया है।
लेकिन जैसे ही फिल्म का सेकेंड हाफ शुरू होता है, सेकेंड हाफ आते आते आपको फिल्म में और ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगता है। फिल्म की लेंथ के अलावा इस फिल्म में और कोई कमी नहीं है और ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का प्रोजेक्ट है। इस फिल्म के रिव्यू के आखिर में मैं बस इतना कहना चाहूँगी कि मुझे इस बात पर कोई शक नहीं है कि Vicky Kaushal इस देश के सबसे बड़े उभरते हुए सितारे होने वाले हैं। So thank you so very much guys. हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर कि आपको इस फिल्म का रिव्यू कैसा लगा। हम आपको इस फिल्म की पूरी कहानी इसलिए नहीं बता रहे क्योंकि इस फिल्म की कहानी में ऐसा कुछ नहीं है जो हम ऑलरेडी नहीं जानते। एंड I think ये फिल्म एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसे देखने से ज़्यादा महसूस किया जा सकता है। तो I would insist कि आपको जब भी टाइम मिले आप ये फिल्म खुद से देख कर आएँ। Thank you so very much guys and stay tuned.